Hello traders, welcome to Trendline Stocks. और देखिए आज है 25 अगस्त 2020 और मार्केट खुलने से पहले ये वीडियो आपके सामने लेके आ रहा हूं आयशर मोटर्स के बारे में, यानी कि रॉयल एनफील्ड बाइक के बारे में। हिंदुस्तान की क्रेजीएस्ट बाइक्स में से एक, मैं कहूंगा सबसे टॉप मोस्ट क्रेजीएस्ट बाइक है ये यंगस्टर्स के बीच में, जिसके लिए यंगस्टर्स पागल हुए रहते हैं। इनफैक्ट यंगस्टर्स ही क्यों, मैं तो कहूंगा हर एज का इंसान ही सोचता है कि कभी ना कभी उसके पास ये बाइक जरूर होनी चाहिए। वो बाइक की कंपनी है ये आयशर मोटर्स। तमाम मॉडल्स आते हैं इनके, जबरदस्त इनकी सेल्स है आयशर मोटर्स की और 87.5% टोटल रेवेन्यूज का ये बाइक ही इनकी कंपनी में लेके आके देती है। आयशर मोटर्स वही कंपनी जो ट्रैक्टर्स एंड ट्रक्स भी बनाती थी और वॉल्वो के साथ भी इनकी कोलैबोरेशन है, लेकिन उसके बावजूद भी सबसे ज्यादा इनकी जो सेल्स आती है वो टू व्हीलर सेगमेंट से आती है और जिसके पीछे इसका राज है आरई यानी कि रॉयल एनफील्ड। और इस कंपनी ने एक नया रुख लिया 2005 के बाद में, जब इनके current chairman and MD mister Siddharth Lal ने इस कंपनी की बागडोर अपने हाथ में संभाली। और, और यहां पर देखिए आरई को एक ऐसा रोल मॉडल बनाया इन्होंने इस कंपनी के लिए कि बाकी सारे बिजनेसेस इन्होंने या तो बंद कर दिए या फिर कम कर दिए और एक नया फेस दुनिया के सामने आरई का रखा, रॉयल एनफील्ड का रखा, जो बहुत कन्वीनियंट था, मैकेनिकली बहुत इजी था चलाना, मेंटेनेंस कम थी और माइलेज भी सुधरता हुआ दिखाई दिया था, जो पुरानी बुलेट में कभी नहीं था। तो देखिए इस तरीके का इतिहास है इस कंपनी का और आज की तारीख में ये कंपनी जो है रॉयल एनफील्ड आज आयशर मोटर्स की एक ब्रांड बनी हुई है और लोग आयशर के ट्रक्स के बारे में इतना नहीं जानते जितना आरई के बारे में जानते हैं, रॉयल एनफील्ड के बारे में जानते हैं। ये है मिस्टर सिद्धार्थ लाल जो आप अपनी स्क्रीन पर देख रहे हैं राइट हैंड साइड में। ये है इनके देखिए करंट एमडी एंड चेयरमैन, जिन्होंने इस बाइक की पूरी रूपरेखा ही बदल दी है और ये बाइक बहुत ही अच्छी तरीके से इसको डेवलप करके इसकी जो खामियां थी उसको दूर करके दुनिया के सामने पेश की हैं। और देखिए पिछले 15 सालों के अंदर जो वैल्यू आरई ने हिंदुस्तान में बनाई है, अब उसी वैल्यू को बेसिकली ये यूके के अंदर एस्टेब्लिश कर रहे हैं और इसीलिए यूके के अंदर रह के वहां पर आरई की मार्केटिंग का जो बेस है उसको स्ट्रॉन्ग किया जा रहा है। तो देखिए क्या कुछ खास है बेसिकली इस वक्त आयशर मोटर्स में, वो मैं आपको बताता हूं। जैसे आपको पता ही है कि कल से यानी कि 24 अगस्त 2020 से इनका स्टॉक जो है स्प्लिट हो गया है। फेस वैल्यू 10 से उसकी फेस वैल्यू 1 कर दी गई है और वो स्टॉक जिनके पास एक शेयर था उनके पास अब 10 शेयर हो गए हैं, लेकिन उसकी जो प्रीमियम वैल्यू थी उसको भी 1/10 कर दिया गया है। स्टॉक देखिए बहुत एक्सपेंसिव हुआ करता था, 20-21 हजार के ऊपर ये ट्रेड कर रहा था और इसीलिए ये इन्वेस्टर्स की एक अट्रैक्शन का केंद्र नहीं था। लोग बहुत कम लोग इसके अंदर पैसा लगाते थे। और ये देखिए मैंने आपको पहले भी समझाया कि स्टॉक स्प्लिट क्यों करते हैं कंपनीज, तो यहां पर उसका स्टॉक स्प्लिट किया गया। ये ऑलरेडी जून मंथ की मीटिंग के अंदर, बोर्ड मीटिंग के अंदर ये फैसला ले लिया गया था और इसका इफेक्टिव डेट थी 24 अगस्त 2020, जो कि बेसिकली कल थी और कल इसको तोड़ दिया गया फेस वैल्यू टेन से फेस वैल्यू वन के अंदर। इसीलिए इनका जो बीस हजार का शेयर था वो तकरीबन दो हजार रुपए का रह गया है कल। लेकिन अगर आप इसके वॉल्यूम्स देखें तो वॉल्यूम्स के अंदर जबरदस्त सर्ज हुआ है। इसके वॉल्यूम्स बहुत कम रहा करते थे, लेकिन अभी इनके वॉल्यूम्स जो हैं बहुत ही शानदार हो गए हैं। उसके बाद में यहां पर देखिए मैं आपको बता देता हूं, एक बार वैल्यूएशंस दिखाता हूं इसकी। 59,439 करोड़ रुपए इसकी मार्केट कैप है, एक लार्ज कैप कंपनी है। पीई है 41.91, बुक वैल्यू है 3030 रुपीज 65 पैसा। डिविडेंड है 1250 परसेंट का, फेस वैल्यू वन यहां पर दी गई है। अब जब इसकी फेस वैल्यू को रिड्यूस कर गया, कर दिया गया है टेन रुपीज से वन रुपीज के ऊपर। इंडस्ट्री का पी है जबकि 36.78। तो ये थोड़ी सी वैल्यूएशंस हैं इस कंपनी की। ये आर्टिकल देखिए मैं आपको बताता हूं, जिसके अंदर यहाँ पर क्लियरली एक चीज दी हुई है जो बहुत इंपॉर्टेंट है समझना, और वो क्या है कि देखिए for the quarter ended 30 June 2020, यानी कि Q1 FY 2021 की बात हो रही है। The company has reported a consolidated sales of 809 crore, down minus sixty three percent. इनकी जो सेल्स है उसके अंदर तिरसठ परसेंट की कमी आई थी लास्ट क्वार्टर में, from the sales of 2190 crore and down minus sixty five percent from the last year same quarter sales. तो यहाँ पर देखिए year on year and Q on Q basis पर बहुत ही जबरदस्त गिरावट देखी गई है। कोविड के चलते यहाँ पर पूरा बिजनेस एकदम हैंग अप हो गया, होल्ड अप हो गया, लोगों ने बाइक्स नहीं खरीदी हैं, जिसकी वजह से कंपनी को बहुत भारी यहाँ पर नुकसान उठाना पड़ा है। अगर मैं आपको देखिए इसके स्टैट्स दिखाऊं, यहाँ पर क्लियरली लिखा हुआ है कि Eicher Motors Limited की products revenue segment include automobile two wheelers which contributed 7,947 crore to sales value, 87.55% of the total sales. Total sales का लगभग 88% केवल ऑटोमोबाइल टू व्हीलर से इनके पास में आता है। Spare parts and components which contributed 627 crore to sales. तो आप देखिए 630 करोड़ रुपए के आसपास इनके पास सिर्फ स्पेयर पार्ट्स एंड कंपोनेंट से आते हैं। ये इंपॉर्टेंट है इनकी चीज, जबकि ये बेसिकली प्राइमरीली एक ट्रक मैन्युफैक्चरिंग कंपनी है, उसको किस तरीके से ओवरटर्न करके इस कंपनी ने अपने आप को मार्केट के अंदर आज खड़ा किया है, ये इंपॉर्टेंट है जानना। ये बहुत ही ज्यादा अच्छे और इंटरेस्टिंग यहाँ पर फैक्ट्स निकल के आते हैं। आपको एक चीज दिखाता हूं, देखिए इनके बारे में आयशर मोटर्स की अगर आप थोड़ा सा ओवरव्यू देखें तो यहां पर आपको पता चलेगा कि देखिए 2005 में इन्होंने ट्रैक्टर्स का एंड एलाइड बिजनेसेस जो थे उससे रिलेटेड उनको बंद कर दिया था और कमर्शियल व्हीकल की तरफ कम फोकस करके मोटर साइकिल बिजनेस पर ज्यादा फोकस किया था। उसके बाद में देखिए अभी मैं आपको दिखाता हूं इनकी किस तरीके से प्रोफाइल है। प्रोमोटर्स ग्रुप के पास में 49.28% है जो हिस्सेदारी है और 26.95% एफ आई आई इस स्टॉक के अंदर है। डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशन इन्वेस्टर्स की बात करेंगे 12% एंड अदर्स में ऑलमोस्ट 12% कंट्रीब्यूशन है। आयशर मोटर्स लिमिटेड ईएमएल के जो दो बिजनेस अब बचे हैं बेसिकली उसके अंदर देखिए एक वॉल्वो ग्रुप के साथ इनकी कोलैबोरेशन है जिसके अंदर 54.4% की हिस्सेदारी आयशर मोटर्स की है एंड 44, 45.6% वॉल्वो ग्रुप की है। और ये कंपनी आयशर के trucks and buses and Volvo की जो ट्रक्स आते हैं उनका बेसिकली बिजनेस संभालती है। इसका नाम है VECV, Volvo Eicher commercial vehicles. इसके अलावा जो है जो 88% इनका बिजनेस आता है वो आता है इस आरई से, रॉयल एनफील्ड से, जिनकी ऑलरेडी अभी इनके पास में 5 यूनिट्स हैं UK, Thailand, Brazil, America and Canada के अंदर। बहुत ही शानदार यहाँ पर ये बिजनेस करके दिखा रहे हैं इस कंपनी के थ्रू। ये मैं बात कर रहा हूं, देखिए ये है मिस्टर सिद्धार्थ लाल। इनकी कभी स्टोरी पढ़िएगा अगर आपके पास में टाइम हो तो गूगल वगैरह पे, तो आपको चीजें समझ में आएंगी किस पोटेंशियल के इंसान है और कितना जबरदस्त इन्होंने कंपनी को एक ओवरलुक दिया है 15 सालों के अंदर। पिछले 15 सालों की यहाँ पर सिर्फ बात कर रहा हूं, कंपनी वैसे बहुत पुरानी है, तो इनकी अगर आप स्टोरी पढ़ेंगे बहुत इंटरेस्टिंग स्टोरी है, बहुत inspiring I can say this thing. और जीरो डेट ये कंपनी है। सोचिए एक लार्ज कैप कंपनी इतना शानदार बिजनेस कर रही है, उसके बावजूद भी ये कंपनी के पास में कोई उधारी नहीं है। EML continues to be a net debt free and company, net debt free company है ये। छह लाख अट्ठानवे हजार, ऑलमोस्ट सात लाख बाइक बेची है इन्होंने। अभी फिस्कल ईयर 1920 की बात हो रही है, motorcycle sold in FY twenty approximately 13 times in last 9 years. और ये मैं आपको बता देता हूं कि पिछले डेढ़ साल से बिजनेस ऑटोमोबाइल सेक्टर के अंदर बहुत ज्यादा खराब है, उसके बावजूद 7 लाख बाइक्स बेच देते हैं ये। अभी मैं आपको और डेटा दिखाऊंगा और ये भी कम है क्योंकि पिछले साल मतलब 2019-18 की बात करेंगे तो इनका रिकॉर्ड बहुत ही शानदार है। 26.6% इनका मार्केट शेयर है रॉयल एनफील्ड की वजह से मिड साइज मोटरसाइकिल सेगमेंट में। 24.3% इनका एबिटा मार्जिन है एफ वाई ट्वेंटी का एंड 29.5% के पास में मार्केट शेयर है वॉल्वो आइशर कमर्शियल व्हीकल्स के अंदर। तो ये इंपॉर्टेंट चीज यहाँ पर बहुत शानदार आंकड़े निकल के आ रहे हैं जो इस कंपनी ने मेंटेन करे हैं। देखिए ये वो है प्यारी बाइक जिसके पीछे लोग दीवाने रहते हैं। यहाँ देखिए वॉल्यूम्स मैं आपको दिखाता हूँ एफ वाई ट्वेंटी के six lakh ninety eight thousand जो मैंने अभी ऊपर दिखाए हैं, और ये भी कम है क्योंकि पिछले साल आठ लाख चौबीस हजार का वॉल्यूम था इनकी बाइक्स का। तो यहाँ पर मैंने आपको बताया देखिए एफ वाई नाइनटीन ट्वेंटी में ऑटोमोबाइल सेक्टर एक डाउन फेज से गुजर रहा था जिसको आगे और ज्यादा कंटिन्यू कराया कोरोना ने। अभी बहुत ही कम हो चुकी है इनकी सेल्स। अदरवाइज इनकी सेल्स का जो स्टैंडर्ड ग्राफ था वो देखिए कितना शानदार तरीके से इंक्रीजिंग था।
और 18-19 अगर फिस्कल ईयर की बात करें तो eight lakh twenty four thousand का इनका बाइक्स का वॉल्यूम था। तो इस तरीके से अगर आप देखें volumes grew by 32 CAGR compounded annual growth rate था इनका during the period of calendar year 2010 to fiscal year 2020। ये इंपॉर्टेंट है जानना, कंपनी की ग्रोथ के अंदर कोई भी कमी यहाँ पर नहीं दिखाई देती। अब देखिए कल के बेसिकली यहाँ पर डेटा के ऊपर आपको लेके आया हूँ किस तरीके से यहाँ पर कल एक अमेजिंग चेंज आया है। इसमें देखिए आपको थोड़ा सा एक बार बता देता हूँ कि स्प्लिट जब होता है स्टॉक का, उसके अंदर फंडामेंटल कुछ भी चेंज नहीं होता है। कंपनी के अंदर फंडामेंटल चेंजेस नहीं आते हैं, केवल टेक्निकल चेंजेस होते हैं। और टेक्निकल भी क्या होते हैं कि कंपनी की जो फेस वैल्यू है वो घट जाती है उसी रेशो में जिस रेशो में डिसीजन होता है उसका स्प्लिट का। तो यहाँ पर बेसिकली सब कुछ वही है, केवल लिक्विडिटी बढ़ गई है शेयर्स की। पहले जितने शेयर्स थे उससे ज्यादा अब शेयर्स आपको मार्केट में फ्लोट होते हुए नजर आएंगे, सो that कि more and more investors will invest in the company. वो चीज अफोर्डेबल बना दी जाती है। बीस हजार का शेयर लेने के लिए आप लोग रिलेक्टेंट होंगे एक बार के लिए, लेकिन अगर वही शेयर उसी कंपनी का उसी फंडामेंटल्स के साथ में दो हजार रुपए में मिलेगा तो शायद आप वो स्टॉक बहुत जल्दी ले लेंगे। तो उस मेंटेलिटी को चेंज करने के लिए, साइकोलॉजिकल इंपैक्ट को चेंज करने के लिए कंपनीज ये चीज करती रहती हैं और इन्होंने अपने शेयर को स्प्लिट किया और एक अफोर्डेबल रेंज में उसको लेके आए। उसके बाद में देखिए लास्ट ट्रेडिंग प्राइस इसका दो हजार एक सौ अठहत्तर रुपए का दिखा रहा है, दो हजार तीन सौ सत्यासी रुपए का इसका हाई भी दिखा रहा है जो इसने कल लगाया था। तो ये सारे स्टेट्स यहां पर दिखाई देंगे। सिक्योरिटी वाइज डिलीवरी पोजीशंस देखना बहुत इंपॉर्टेंट है। एक करोड़ चौदह लाख इक्यानवे हजार सात सौ बत्तीस शेयरों के अंदर कल क्वांटिटी ट्रेड हुई है आयशर मोटर्स में, जो अपने आप में एक रिकॉर्ड है, आज से पहले कभी ऐसा नहीं हुआ था, जिसके अंदर से डिलीवरी क्वांटिटी अट्ठारह लाख बत्तीस हजार के आसपास है। परसेंटेज ऑफ डिलीवरी दिखाएं तो यहां पर 16% ऑलमोस्ट निकल के आ रही है। तो कोई खास परसेंटेज नहीं है क्योंकि बहुत राइज हो गया केवल इस वजह से कि स्टॉक के अंदर स्प्लिट हुआ है। जबकि देखिए टेक्निकली अगर आप इसको समझने की कोशिश करेंगे, कंपनी ने कुछ नया नहीं किया, बिल्कुल सेम एग्जैक्टली वही है, लेकिन लोगों के अंदर कुछ चीजें ऐसी आ जाती हैं कि वो सोचते हैं कि पहले जितने पैसे में हमें एक स्टॉक मिल रहा था अब हमें दस मिलेंगे। तो over the period of time long term के लिए एक अच्छी चीज हो सकती है क्योंकि इन्वेस्टर्स बढ़ जाते हैं तो शेयर का जो डिमांड है वो बढ़ने लगती है एंड डिमांड ज्यादा होने की वजह से उसके प्राइस बढ़ जाते हैं, इतना फर्क जरूर आता है। अदरवाइज कंपनी के जो इकोनॉमिकल स्ट्रक्चर होता है, फाइनेंशियल स्ट्रक्चर होता है, वो बिल्कुल सेम रहता है। चलिए आपको आगे लेके चलता हूं और दिखाने की कोशिश करता हूं किस तरीके से चार्ट के ऊपर ये प्लेस्ड है और कल कैसा कुछ इसके अंदर पॉसिबिलिटीज दिखाई दी हैं। तो ये देखिए कैंडलस्टिक चार्ट मैंने आपके सामने लगाया है आयशर मोटर्स का। अगर ये आप देखें ये नॉर्मल बिहेवियर था इसका स्प्लिट से पहले, और ये लास्ट आप कैंडल यहाँ देखेंगे जो एक डोजी फॉर्मेशन इसने करी थी, ये ये है आपको दिखाता हूं इसकी 21 अगस्त की, यानी कि फ्राइडे की। तो फ्राइडे की क्लोजिंग के हिसाब से अगर देखें तो ये स्टॉक उस वक्त ट्रेड हो रहा था ऑलमोस्ट 21,600 हंड्रेड रुपीज के आसपास। अब जब दो दिन की छुट्टी के बाद में इसको स्प्लिट किया गया तो ये स्टॉक नीचे आ गया दो हज़ार एक सौ छिहत्तर, नीचे आ गया इन द सेंस ये स्टॉक टेन में डिवाइड हो गया, वन टेंथ हो गया बेसिकली। तो इक्कीस सौ छिहत्तर रुपए का इसका क्लोजिंग दिखा रहा है और यहाँ पर एक छोटी सी कैंडल फॉर्म हुई है, कैंडल नहीं है बेसिकली, ये एक आपको सिर्फ डोजी फॉर्मेशन यहाँ पर दिखाई देगी। स्टॉक थोड़ा सा ऊपर गया तेईस हजार रुपए के आसपास और फिर इसने क्लोजिंग दी है इक्कीस सौ छिहत्तर रुपए के आसपास की। अगर आप वॉल्यूम्स देखें, मैंने इसमें वॉल्यूम्स लगा रखे हैं, लेकिन ये वॉल्यूम्स के बाहर आपको बहुत ही छोटे दिखाई देंगे क्योंकि कल का वॉल्यूम था एक करोड़ से ऊपर का। तो आप देखिए इस स्टॉक के अंदर पहली बार ऐसी इतनी बड़ा मूव आया है वॉल्यूम्स के अंदर। तो ये होता है फर्क। देखिए इसी चीज के लिए कंपनी स्प्लिट करती है, ये असली कारण है। यहाँ वॉल्यूम्स देखेंगे कितने होते थे, बहुत ही कम वॉल्यूम्स होते थे, कुछ हजार शेयर्स ही यहाँ पर ट्रेड हुआ करते थे और अब एक करोड़ शेयर ट्रेड हो गए हैं पहले ही दिन स्प्लिट के। यही कंपनी चाहती है, इसी की वजह से डिमांड बढ़ती है स्टॉक में। और आइशर मोटर्स जो आ, होके भी एक अनपॉपुलर स्टॉक था, अब पॉपुलैरिटी उसकी ज्यादा बढ़ेगी स्टॉक मार्केट के अंदर, ऐसा यहां पर एक इमेजिनेशन दिखाई देती है। देखिए मेरे हिसाब से मैं आपको बता देता हूं, जो बड़े-बड़े एक्सपर्ट्स हैं उनका ये कहना है कि ऑटोमोबाइल सेल्स अभी आने वाले कुछ दिनों में भी डाउन रह सकती है। पहला पॉइंट ये है, जिस हिसाब से कोरोना ने इंपैक्ट डाला है उस हिसाब से जो ग्रोथ होगी वो थोड़ी स्लो पड़ जाएगी और हम लोग पिछले साल के आंकड़े मतलब नॉर्मलसी वाले आंकड़ों से अभी बिल्कुल बहुत दूर हैं और उनका मुकाबला अभी हम नहीं कर सकते हैं। तो जो एक्सपर्ट्स हैं उनका ये कहना है कि ऑटोमोबाइल सेक्टर से थोड़ा सा आप दूर ही रहें या फिर बहुत ही ज्यादा जो स्टॉक नीचे आ चुका है उनके ऊपर आप पैसे जरूर लगा सकते हैं। तो बेसिकली यहां पर अगर मैं आपको बात बताऊं तो आने वाले क्वार्टर्स के अंदर भी थोड़ा सा आपको नरमी देखने को मिल सकती है इनके आंकड़ों के ऊपर, जो इसको नीचे की तरफ ड्राइव करती हुई आपको दिखाई देगी स्टॉक प्राइस को। यहां पर मैं आपको बता दूं केवल एक हफ्ते बाद ही हमारे पास में आंकड़े आने वाले हैं अगस्त मंथ के सेल्स के, और वहां से बहुत अच्छी चीजें निकल के आएंगी कि किस तरीके से सेल बढ़ रही है या कितना कुछ इजाफा हुआ है। तो मेरे हिसाब से जिस वैल्यूएशन पे ये भी आपको मिल रहा है, थोड़ा सा आपको इसमें इंतजार करना चाहिए और इस इन लेवल्स के ऊपर अभी आपको पैसे नहीं लगाने चाहिए, ऐसा पर्सनली मेरा मानना है, क्योंकि स्टॉक अभी बहुत ज्यादा यहाँ पर राइज हो चुका है इस बात को लेकर कि ये स्टॉक एक तो स्प्लिट हुआ है और पिछले तीन चार दिनों का जो इसके अंदर मूव है वो भी इसने काफी अच्छा यहाँ पर दिखाया है। ये बात देखिए जून में डिसाइड हो गई थी कि इसको स्प्लिट होना है और उसके बाद से ये बेसिकली एक नए हायर हाइज बनाता जा रहा है। अगर सेल्स कम रहती है, कंपनी का प्रॉफिट डाउन होता है, तो मेरे ख्याल से ये स्टॉक नीचे भी आ सकता है। तो इसलिए देखिए मैं आपको यही सजेस्ट करूंगा कि स्टॉक को अभी थोड़ा सा होल्ड करें अगर आपके पास पोजीशंस हैं तो, और इन लेवल्स के ऊपर फ्रेश पोजीशंस ना बनाएं, थोड़ा सा टाइम दें इस स्टॉक को एटलीस्ट एक क्वार्टर का। उसके बाद ग्रोथ के ऊपर हम लोग वापस से चर्चा करेंगे और तब कोशिश करेंगे कि इसके स्टॉक के अंदर किन लेवल्स के ऊपर पोजीशंस बनाई जा सकती हैं।
तो ये देखिए मेरा व्यू है इस स्टॉक के ऊपर। अगर आप फिर भी इस स्टॉक के अंदर कोई पोजीशंस इन करंट लेवल्स के ऊपर लेना चाहते हैं तो डेफिनेटली ले सकते हैं, या फिर अपने फाइनेंशियल एडवाइजर की राय लेके कोई भी डिसीजन आगे प्रोसीड कर सकते हैं। तो इस वीडियो में दी गई इन्फॉर्मेशन को आप कैसे देखते हैं प्लीज मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइएगा। और ये वीडियो अगर आपको अच्छी लगी तो प्लीज लाइक और शेयर भी जरूर कीजिएगा। मैं मिलूंगा आपसे एक नई वीडियो में नए स्टॉक के साथ, तब तक के लिए नमस्कार, थैंक यू, जय हिंद।